तो चंपाउत घुमने के बाद अब हमने कर लिए टनकपूर के लिए यहां से रुक और अब हम जाएंगे सिधे अपने ससुराल क्योंकि वहां है मेरे साले का जो बच्चा है उसका नामकरण है तो वहां जाएंगे हम लोग तो हम दिखाएंगे आपको टनकपूर के कुछ बह हैं अपने ससुराल और बने यह मेरे साथ वीडियो के एंट तक हम पहुंचने वाले हैं तुम्हारा टनकपूर पहुंचने आरहे हैं वह सामने दिखाए दे रहागा नेपाल नेपाल बरम्मदेव का मंदिर दिखाए दे रहा है है कि इस सैड़र इंडिया उस साइडे तो हम पहुंच चुके हैं टनकपुर और यह हमारी सामने गली पहुंच गी है तो अब देखते हैं कर पे कौन-कौन मिलता है पहले तो जो दक्का लगी गवाई उनको देखके चलो अभी दिखाती मैं आपको तो चलो अंदर ही चलो टेट खुला है बहुत लूज आ रहे हैं अपक्ष पॉस्राव कुस्राव होगजे हैं जाला के लिए हमने फैसला किया कि हम जाएंगे सार्दा घाट पे और यहां के नजारे तो क्या अद्मुत है अगल एकदम इंडिया और नेपाल के बीच बीच नदी बहरी है और सामने दिखाए देरा है नेपाल देख सकते हैं तो हमने सोचा थोड़ा दर हम भी धूम लें इधर की तरफ और कैसा है यहां का लोकेशन देख के आप इस वीडियो में ओए भाई मैजा गयर ओजा गयर मच बगड़ है यह बच्चे बड़िया वाली तो भाईया यह तो बड़ा सही है यार जगह लोग आया है मतलब फूजा उजा करने के लिए भी आया है लोग रिवर बैंक और फिर हम अगले दिन आगए टनकपुर के छोटे से रिल्वे स्टेशन बे और बहुत प्यारा सा एक रिल्वे स्टेशन आई है पहाड़ और अपनी जो प्लेंस है एरिया है उसके बीचों बीच यह रिल्वे स्टेशन है कि अधि कि टो गाए खेशन का कई दो भाई आज नामकर वाले के नाम दोई हो गी है बुआ ने और टाइने मुद के नहला दिया है बस मेरे बच्चा वाल तो उसस बस है है कि अज़िए लगा देगी और फिर अगले जिन हम चले गए नेपाल गुमने के लिए और नेपाल भी बहुत बढ़िया जगह है यह नजदीक पढ़ता है मेरे सफुराल के बहुत जादा नजदीक है और यहां से आब ब्रह्मदेव की मंदिर और वहां से फिर महिंद्य नगर जा सकते हैं जो कि महिंद्य नगर वहां से दस या बारा किल्मेटर के बीच में है तो कुछ इस तरह की रही मेरी यह टनकपूर वाली जरनी आई होप आप सब लोगों को यह वीडियो बहुत पसंद आये होंगे और विश कि इन स्विचर में आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के बीच में ला सकूँ तो इसके लिए प्लीज फॉलो जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें आप लोगों का बहुत बहुत थेंक्यू सो मच